सब्सक्राइब कीजिए पीबी न्यूज चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाए आपके फोन में दिखाता है बार बार स्टारेज फूल हो गया है कुछ डिलेट करो कुछ आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं आपके फोन में यह प्रॉब्लेम बहुत सारे लोगों को फेस करना पड़ता है लेकिन आज आपको इसी ट्रीक में आपको इस वीडियो में बताने व पेले आपकी phone की जो setting होगी उसको open कर लेना होगा फर्स ट्रिक में आपको बता रहा हो और यहाँ पे मैं आपको इदर उतर जाने के लिए नहीं बोलुगा उपर जो search bar होता है search bar में आपको search कर लेना है storage जैसे आप storage यहाँ पर search करते हो तो storage search करने के बाद यहाँ पे आपको आपकी फोन की storage की सब दीटयल जानकरी मिल जाएगी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं उपर storage आपको दिख रहाए उसपे क्लिक कर लíजए आपका phone supposed samsung का होगा आपका Motorola का होगा Nokia का होगा MI का होगा जो भी होगा आप इस storage को यहाँ पर search किजिए आपके सभी के phone में storage का auction जरूर मिल जाएगा और यह सभी के phone में available होता है दोस्तों तो यहाँ पर मेरे phone में चेक कर ला है कि actually data कितना है तो मैं जिसके बारे में बात कर रहा हूँ यहाँ आप देख सकते है clean now यहाँ पर 200 MB यहाँ पर clean now पर बोल रह file 2 का इसने ले रखा है यह कैसे होता है दोस्तों मैं आपको बता दो suppose आपने एक आप्लिकेशन इंस्टॉल किया उसको थोड़े दिन यूज किया आपने उसको अनिस्टॉल कर दिया लेकिन यह पूरी जड़ से अनिस्टॉल नहीं होता है उसके फोल्डर हमारे phone में बन जा है और इसको हम कभी डिलेट नहीं करते हैं तो हर एक के फोन में storage को option में आके आपको यह पर clean now कर देना है जैसे आप इस पर clean now कर देंगे तो आपका यह 200 MB data सब कुछ यह आपको empty कर देगा और आपको 200 MB data use करने में मिल जाएगा यह तो हो गया 200 MB की बात लेकिन मैं आज आज आपको बताऊंगा और एक दूसरी ट्रीक जो आपको कोई बताया नहीं होगा और कोई बताएगा भी नहीं तो यहाँ पर दिखिएगा मेरा 200 MB यहाँ पर हो गया free unnecessary data यहाँ पर 0 MB दिखा रहा है अभी मुझे 3 GB तक यहाँ पर space मिल गया है और मैं आपको second जो ट्रीक बताने के रखा है यह application बहुत ही अच्छा है इसे क्या काम होता है मैं आभी आपको बता देता हूँ जैसे application आप install कर लोगी उसको open कर लेना है जैसे application को आप open करते हो open करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का interface दिखाई जाएगा तो यहाँ पर सब हो scan यहाँ पर audio दिख रहा है video दिख रहा है picture दिख रहा है document दिख रहा है तो आपको वह सब क्लिक नहीं करना है आपको directly full duplicate scan यहाँ पर क्लिक कर लेना है उसके बाद आपको scan now पर क्लिक कर जाना तो यह actually क्या करता है मैं आपको बता देता हूँ यह जो application है यह काम करता है आपके phone में जो double files होंगे यह पर यहाँ पर एक मेरा रष के कमर चौह एक सांग उपर चौह पर तो मैंतलब ऑनहें चुक्जा करता है लिखे लेकिन आप पहली बार जब अपके phone में इंस्टॉल करोगे तो आपके यहाँ पर लगबग एक से दो जीवी का डेटा ये एप्लिकेशन आपको empty करके देगा क्योंकि मैंने इसको एक बार यूज किया इसके लिए यहाँ पर ये कम डेटा दिखा रहा है तो यहाँ पर मेरा 45 mb data दिखा रहा है यहाँ पर जितने आपके फोन में duplicates files होंगी तो वो सब कुछ आपको यहाँ पर शोग कर देगा दिखेगा यहाँ पर जितने duplicates files से उसने यहाँ पर दिखाई दे रहे और WhatsApp पे आपको बहुत जादा यहाँ डबल डबल files यहाँ आ जाती है तो उसको delete करने क के लिए आप एक एक करके तो delete नहीं कर सकते हो लेकिन इस application को install करने के बाद एक साथ सभी files से आप यहाँ से delete कर सकते हो कि एक ही photo मुझे कितनी बार आ चुका है तो अभी हर एक को delete करने के लिए मुझे तो time नहीं मिलेगा लेकिन यह application यहाँ पर मुझे clean करके देगा तो यह मैंने जो first value setting बताई वो भी आपके phone में जरूर एक बार clean करके देखिएगा आपके storage को 100% आपका storage से 1-2GB तक बढ़ जाएगा और उसमें आप कुछ भी data रख सकते हो तो आपको वीडियो पसंद आयोगो तो वीडियो को like कीजेगा वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share और चैनल को subscribe नहीं किया तो नीचे लाल कलर के subscribe के बटन पर क्लिक करके चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में तब तक के लिए जहिन वन्दे मातर हम